नमस्कार साथियों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। आपने जैसा कि टाइटल देख लिया होगा, मैंने इस पर एक वीडियो पहले भी बनाया था, Auto Pilot Mode पर Business को क्यों रखना चाहिए या क्यों चलाना चाहिए यदि राजनीति में सफल होना है। तो कई साथियों ने कहा कि क्या ये कारण है कि बहुत सारे लोग फेल हो रहे हैं राजनीति में क्योंकि उनका Business Auto Pilot Mode पर नहीं है, और क्या इसको आप और थोड़ा विस्तार में बता सकते हैं? तो मुझे लगा थोड़ा डिटेल में बता देना चाहिए। पहले वैसे ऑलरेडी मैं बता चुका था, लेकिन मैं आपको दो तीन चीज़ें और बताता हूँ। देखिए क्या समस्या आती है अक्सर राजनीति में जो लोग हैं वो, वो तो आपको कभी बताएँगे नहीं उनकी प्रॉब्लम्स क्या हैं। मैंने जो किताब लिखी राजनेता बनना बच्चों का खेल नहीं है, उस किताब में भी मैंने बताने की कोशिश की है कि ज़्यादातर राजनेता बहुत परेशानियाँ झेलने के बाद भी आ, कभी किसी को बता नहीं पाते, और वो कितने टफ जीवन के फेस से कई बार गुजर रहे होते हैं किसी को अंदाज़ा नहीं होता, क्योंकि उन्हें मुस्कुराते रहना है, उन्हें सबकी मदद करना है, हमेशा पब्लिक में रहना है, तो लोगों को क्या लगता है इनको तो कोई समस्या ही नहीं है। लेकिन ज़्यादातर लोग जो राजनीति में रह करके भी राजनीति में आगे नहीं बढ़ पाते, एक लेवल पर आकर के रुक जाते हैं, उसका एक बड़ा कारण है उनके Business का Auto Pilot Mode पर ना होना। अब ये Auto Pilot Mode क्या होता है, मैंने पहले ही बताया था, आपके बिना जाए आपका काम धंधा चले। वैसे तो हर Business की परिभाषा ही यही है। बड़े-बड़े बिजनेसमैन से जब आप मिलेंगे, बात करेंगे, उनको पढ़ेंगे, जो उन्होंने Business के बारे में थ्योरी दी है वो बताएँगे Business की परिभाषा क्या होती है। जहाँ जाओ तो पैसे आए, जहाँ ना जाओ तो भी पैसे आए, वो Business होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब Auto Pilot Mode ही है। और जहाँ जाओ तो पैसे आए, ना जाओ तो ना आए, वो, वो नौकरी होती है। अब आप कहेंगे नहीं मैं तो सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ, मैं तो दुकान खोलता हूँ, दुकान खुलेगी तो पैसा आएगा, नहीं खुलेगी तो नहीं आएगा, तो क्या मैं Business नहीं कर रहा? I am sorry to से, आप Business नहीं कर रहे हैं, आप एक्चुअल में नौकरी कर रहे हैं। किसकी? खुद की। सेल्फ एम्प्लॉयड अपनी नौकरी कर रहे हैं आप, जाएँगे तो काम होगा, नहीं जाएँगे तो नहीं होगा। तो इसको Business में कैसे कन्वर्ट किया जाए, आपके एब्सेंस में काम कैसे चले? तो कई लोगों ने सवाल पूछा, मैं तो एक्स वाई जेड इंडस्ट्री में हूँ, मैं तो ऐसी सर्विस इंडस्ट्री में हूँ जिसमें मेरे बिना काम ही नहीं चल सकता है। तो मैं उन्हें अपना एग्जाम्पल देता हूँ, उस वीडियो में बताया था, भाई मैं एक ऐसी इंडस्ट्री में हूँ जिसमें ट्रेनर के बिना तो काम नहीं चल सकता ना, और मेरा 90% काम Auto Pilot Mode पर है, और Auto Pilot Mode पर 90% ही 100% होता है। अगर आप ये सोचे कि आपके बिना जाए सब कुछ ही हो जाए, वो रेयरेस्ट ऑफ रेयर है, कई बार हो जाता है, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत इन्वॉल्वमेंट हो, होगा। तो 90% तो किया जा सकता है। अब वो समझ लो कॉन्सेप्ट्स क्या है, 90% Business को कैसे Auto Pilot Mode पर किया जा सकता है, और हर Business को किया जा सकता है। आप सर्विस इंडस्ट्री में हैं, आप मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में हैं, ट्रेडिंग में है, रिटेलिंग में है, जो भी काम धंधा करते हैं, हर काम को Auto Pilot Mode पर किया जा सकता है। अब कई लोगों ने कहा कि सर आ, मैं तो नौकरी करता हूँ, तो क्या नौकरी को Auto Pilot Mode पर किया जा सकता है? नहीं, ऐसे मजाक वाली बातें ना तो पूछनी चाहिए और ना ही सवाल का जवाब देना आ, उचित लगता है, क्योंकि मैंने कहा कि अपने Business को Auto Pilot Mode, तो नौकरी Business नहीं है ना, नौकरी की जगह तो आपको खुद ही जाना पड़ेगा। आपको Business को Auto Pilot Mode पर डालना है, यानी कि कोई ऐसा काम धंधा जिसको आप कर रहे हो और आपके बिना जाए वो काम हो जाए।
अब कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं Auto Pilot Mode के। क्या क्या प्रिंसिपल्स होते हैं? सबसे पहला प्रिंसिपल है आपको मेंटली प्रिपेयर करना है अपने आप को कि मैं अपने Business को Auto Pilot Mode पर डालना चाहता हूँ। क्योंकि एक सबसे बड़ी बीमारी क्या है इंडियंस के साथ, खासकर से मुझे भी थी ये बीमारी, सच्चाई बता रहा हूँ, मुझे भी थी। क्या मेरा काम मुझसे अच्छी तरह कोई और नहीं कर सकता। तो मैं क्या करता था, काउंसलिंग भी मैं करता था, फ़ोन भी मैं कॉल अटेंड करता था, मिलता भी मैं ही था, पेमेंट भी मैं लेता था, रेसिपी भी मैं ही बनाता था, ट्रेनिंग भी मैं ही देता था, सारे काम मेरे थे। मतलब मैं अपने ऑफिस बॉय को चाबी देने से भी डरता था कि यार चाबी देना ठीक रहेगा क्या नहीं, मिसयूज़ ना हो जाए। क्यों? क्योंकि मुझे Auto Pilot के कॉन्सेप्ट के बारे में नहीं मालूम था। और जब पता चला कि मैं कितनी मूर्खता वाले काम कर रहा हूँ, मैं Auto Pilot Mode पर कैसे जाऊँगा, या जब Auto Pilot कॉन्सेप्ट को स्टडी किया तो पता चला कि मैं तो उसके अगेंस्ट ही काम कर रहा हूँ। मैं तो एक दुकान चला रहा हूँ या नौकरी कर रहा हूँ, अपनी नौकरी खुद की, अपना पैसा लगा करके लाखों रुपए लगाए और लाखों लग-, रुपए लगा करके अपना सेंटर खोल लिया और उस सेंटर पे आप जा रहे हैं तो काम हो रहा है, नहीं जा रहे तो नहीं हो रहा है। तो अभी क्या करना है, अभी हमने उस प्रिंसिपल को स्टडी करना है। पहला प्रिंसिपल है मेंटली, मानसिक बैरियर है बहुत बड़ा इंडियंस के साथ कि क्या मेरा काम मुझसे अच्छी तरह कोई और कर सकता है या नहीं कर सकता है। दूसरा, अगर कोई मुझसे बेहतर मेरे काम को करने लगा तो कल को वो मेरा काम छोड़कर चला गया या उसने अपना काम खोल लिया तो क्या होगा? क्योंकि इंडिया में तो ऐसा होता है। इंडिया में ज़्यादातर लोग Business कैसे करते हैं, या तो अपने माता पिता को देख करके करते हैं जो फैमिली Business है, और जो नए लोग आए होते हैं वो क्या करते हैं, किसी की नौकरी करी, कुछ दिन काम करा, उसके काम को समझ लिया, फिर अपना काम शुरू कर दिया। तो सच्चाई ये है, ये डर, ये थ्रेट हर एक को रहेगा, हमेशा रहेगा। इस थ्रेट को पार कैसे पाना है, इससे लड़ना कैसे, इसका सोल्यूशन क्या निकालना है, वो सीखने की चीज़ है। तो अब यदि आप वाकई अपने Business को Auto Pilot Mode पर डालना चाहते हैं तो मानसिक रूप से तैयार हो जाइए। बस वो वाला काम जो है वो आपको करना है, बाकी का काम मुझे करना है। और ये ट्रेनिंग पहले ऑफलाइन मिलती थी, क्लासरूम में आते थे लोग, अब ऑनलाइन हो गई ट्रेनिंग। ऑनलाइन अटेंड करिए इस ट्रेनिंग को, ऑनलाइन कॉन्सेप्ट को स्टडी करिए, समझिए, जानिए। हमारी वेबसाइट पर जाइए W W dot I P L India dot O R G पर, वहाँ देखिए उसके सिलेबस के बारे में डिटेल देखिए। मुझसे बात करना चाहें तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन जाइए, पाँच दस मिनट मुझसे डायरेक्ट बात कर लीजिए। डायरेक्ट बात करने के बाद ट्रेनिंग को ज्वाइन करिए। अगर अच्छी लगेगी ट्रेनिंग तो आगे और ट्रेनिंग्स भी मिल जाएंगी। क्या होगा, वैसे भी तो बहुत रिस्क लेते हैं ना, एक बार एक रिस्क और लेकर के देख लो अपने ऊपर, क्या पता आपका Business Auto Pilot Mode पर आ जाए। और अगर राजनीति में आ रहे हो तो ये तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि जो लोग राजनीति में फेल हो रहे हैं उनका एक बड़ा फेलियर का एक बड़ा कारण ये भी है कि उनके पास कोई ऐसा सोर्स ऑफ इनकम नहीं होता जहां से उनका खर्चा चलता रहे जब वो फुल टाइम राजनीति कर रहे हैं। और पार्ट टाइम पॉलिटिशियन तो मैक्सिमम लोग शिकारी बनते हैं, वो सफल नहीं हो पाते हैं, क्योंकि उन्हें तो आ, पता ही नहीं होता। उन्हें लगता है कि राजनीति में नाइन टू फाइव अपना Business करेंगे, नौकरी करेंगे और पाँच से रात को दस बजे तक राजनीति कर लेंगे। I am sorry, राजनीति ऐसे नहीं होती। राजनीति एक पूरा full time twenty four by seven three sixty five days का काम है। तो फिर अपने Business के लिए समय कैसे निकालना है, वो आहिस्ता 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 कॉन्सेप्ट को स्टडी करना है, ताकि कुछ समय अपना हर दिन का अपने Business को दिया जा सके, हफ्ते में कुछ घंटे दिए जा सके, महीने में कुछ दिन दिए जा सके। और उतना अगर 90% आपने कर लिया Auto Pilot पर तो वो 100% ही माना जाएगा। अब जो मैं अक्सर बोलता हूँ, करना नहीं आता या करना नहीं चाहता, नहीं आता का कोई इलाज नहीं है, नहीं चाहता के बहुत सारे इलाज हैं। एक बार दाव खेल कर देखिए। अगर भले राजनीति में नहीं भी आना तो भी Auto Pilot Mode को स्टडी करिए, Auto Pilot Mode पर अपना Business लाइए, ताकि लाइफ में सुकून आ पाए। क्योंकि जीवन का उद्देश्य केवल पैसा कमाना नहीं है, जीवन का उद्देश्य केवल ये आपाधापी भाग दौड़ नहीं है, जीवन का उद्देश्य जीवन को जीने से है, इस जीवन के उद्देश्य को जानने से है। उस परमपिता परमात्मा, उस खुदा, उस भगवान, उस वाहेगुरु सल्लाह ने हमें इस धरती पर क्यों भेजा है और हम, हम कौन सा काम सबसे बेहतर कर सकते हैं। और जब जब आपकी एक टेंशन खत्म होती है ना, आज मैं रिलैक्स्ड हूँ, क्यों? क्योंकि मानसिक रूप से रिलैक्स्ड हूँ कि मेरा मैक्सिमम काम मेरे बिना चल जाएगा, तो आपको टेंशन नहीं रहती, ऊपर ना करे कुछ हो जाए तो, कोई परेशानी आ जाए, कोई समस्या आ जाए तो, तो पता होता है आ जाएगा, तो मेरा मैक्सिमम चीज़ें मैं मैनेज कर चुका हूँ। तो आपको सीखना चाहिए, जानना चाहिए। मैंने पहले भी वीडियो बनाया था, बताया था, इसमें फिर मैंने कुछ डिटेल बताने की कोशिश की है। फिर भी कुछ जानना चाहें तो डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हैं, वेबसाइट पर जाकर के देख सकते हैं, ट्रेनिंग अटेंड कर सकते हैं। ट्रेनिंग से पहले कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं, ट्रेनिंग के बाद कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। कोशिश करूंगा आगे भी रेगुलरली आपको गाइड करता रहूं। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आपको, अ, किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए, कोई और जानकारी चाहिए, किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर ट्रेनिंग चाहिए तो बताइएगा कि उस टॉपिक पर ट्रेनिंग नहीं है और मुझे उस टॉपिक पर ट्रेनिंग चाहिए, तो हम उस टॉपिक पर ट्रेनिंग डेवलप करेंगे। क्योंकि दोस्तों आज हम यहाँ जहाँ पहुँचे हैं ना, और जितनी ट्रेनिंग हमने डेवलप की है उसका एक बड़ा रीज़न है लोगों की डिमांड। लोगों को जो चाहिए हम वो देते हैं। लोगों को चाहिए उनकी आर्थिक स्थिति ठीक हो तो हमने वो ट्रेनिंग डेवलप की। लोगों को चाहिए क्राउड फंडिंग कॉन्सेप्ट तो हमने वो ट्रेनिंग डेवलप करी। अब Auto Pilot Mode लोगों की ज़रूरत है, वो ट्रेनिंग डेवलप की है। राजनीति में सफलता कैसे प्राप्त करें और लॉ ऑफ अट्रैक्शन कैसे काम करता है, ट्रेनर कैसे बना जा सकता है, जो जो आप डिमांड करते रहेंगे हर एक टॉपिक पे हम ट्रेनिंग डेवलप करने की कोशिश करते रहेंगे। शॉर्ट वीडियोस भी देंगे, ट्रेनिंग भी देंगे। आज के लिए इतना ही। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।